च्छतरपुर जिले में फजल चोरी के मामले में चोरी करने वाले युगकी पिटाई का मामला सामने आया है जहाँ एक दिन बाद आरोपी की संदिग्द परस्तितियों में मौत हो गई मामले की गंबीरता की बाद इलाके में संसनी फैल गई है और लोग देशत में है मामला जिले के बमीटा थाना छित के ग्राम गंगवा का है जहाँ संजु पिता गोबरा पाल ने गाउं में एक बोरी राई की चोरी कर ली थी जहाँ गाउं के दो लोगों ने आरोपियों की सरयाम जूते चपलों से पिटाई कर दी थी वहीं अब एक दिन बाद संजु पाल की संदिग्द परिस्तितियों में मौत हो गई है बता दें कि दो दिन पहले संजु पालो और राहुल पटेल ने गोपाल साओ की राई की एक बोरी चोरी की थी जिसके चलते गोपाल साओ और मुन्नी साओ ने सरयाम जूता चपलों से दोनों की पिटाई कर दी थी इस दोरान गावाले तमाजबिन बनके देखते रहे हाला कि बाद में कुछ लोगों ने दोनों को बाद में बचाया था और उसी दिन संजु ने खाना पीना भी बंद कर दिया था संजु के शरीर में चोटों के निशान भी है अब पिता गुबरा ने आरुप लगाया है कि संजु के मौत मार पीट के कारण हुई है पूरे गाउं में इस गटना को लेकर तनाव व्याप्त है गटना और मामले की जानकाली लगते ही पुलिस भी मौके पर पहुँची और शर्प का पंचनामा बना कर पीम के लिए राजनगर अस्पताल भीज दिया है वहीं परिजा निवम ग्रामने उसे अक्तिया मान रहे हैं और अक्तिया का मामला दर्ज कराने में अड़े हुए है वहीं गटना के बाद सही इलाके में तनाव के स्थिती व्यापत है मामला चाहे जो भी हो पर इतना तो तह है कि बुंदेल खंड के हालात बत्त से बत्तर होते चले जा रहे हैं लोग आप कानून की परवा ना करते हों खुद कानून को अपने हाथ में लेकर फैसला कर रहे हैं और कहीं न कहीं इसमें पुलिस प्रिशासन प्रिशासन का लचर और लापरवाई पून रवया रहा है वरना लोग इस तरह कानून हाथ में लेकर खुद फैसले ना करते क्यों की गोपाल और मुंझी आइप कर और मौत का कारण काया भी तो इस पर जयाद नहीं हो रहा है मिरतक का नाम संजुपाल है पिता गुबरापाल है ओमर 25 बर से निवासी मोहन परुवा घंगवाह का रहने वाला है इन लोग अनुद का खेना है कि किसी के यहां राई चुड़ाईदी इसका इसी तो चर्चा हो जो अपन ब्यान लेंगे तो तब इस पर श्टोगा